Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing well. आप लोग घर पे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे होंगे आगामी परीक्षाओं हेतु। तो देखिए दोस्तों, आज है Uk Gktest Part 67 और इसमें भी आपको मिलेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। जैसा कि यूके ट्रिपल एस सी का पैटर्न रहता है ग्रुप सी के एग्जाम में, सेम उसी पैटर्न पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे। कुछ क्वेश्चन टफ होंगे, कुछ मॉडरेट होंगे और कुछ ईजी रहेंगे। ठीक है, तो ये सीरीज़ देखिए जिन लोगों ने फॉलो नहीं किया अभी तक वो लोग प्रीवियस पार्ट्स को भी देख सकते हैं। चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है Uk Gktest की, तो वहाँ पे आप पूरे जितने भी यहाँ पे वीडियोस हैं 67 तक आप देख सकते हैं। साथ ही देखिए दूसरों, दोस्तों दूसरा अपडेट ये कि यूके ट्रिपल एस सी ने देखिए आज नया यहाँ पे अपडेट दे दिया है कि जो फॉर्म पेंडिंग थे, जिनका लिंक हटा दिया गया था यूके ट्रिपल एस सी की साइट से, वो फिर से अवेलेबल हो जाएंगे कल से। तो आप लोग उन फॉर्म को भर पाएंगे और अच्छी तैयारी अब करने की आवश्यकता है, क्योंकि देखिए लॉन्ग शेड्यूल हो गया, यूके ट्रिपल एस सी ने कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया है, तो इस वजह से जल्दी से जल्दी ज़्यादा एग्जाम होंगे, तो आपके पास कम समय होगा। तो एक प्रभावी रणनीति बनाना आगामी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखेंगे आज Uk Gktest Part 67। अपना स्कोर कमेंट कीजिएगा। यदि आप 15 प्लस स्कोर करते हैं तो it means उत्तराखंड पे आपकी समझ काफ़ी अच्छी हो चुकी है, आगामी परीक्षाओं में आप काफ़ी अच्छा यहाँ पे स्कोर गेन करेंगे। ओके, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, बेड़ू पाको बॉय मोहन उप्रेती का जन्म किस जनपद में हुआ था? तो देखिए उत्तराखंड की एक विशिष्ट पहचान है, आप किसी भी राज्य में जाइए, अगर उत्तराखंड से संबंधित इस गीत को आप सुनाते हैं तो आप अगला आदमी जान जाता है कि you are you belong you are belong to Uttarakhand, ठीक है, कि आप उत्तराखंड से हो। तो यह गाना कंपोज करने वाले जो व्यक्ति थे मोहन उप्रेती जी थे। तो इनका जन्म कहाँ पे हुआ था ये बताना क्वेश्चन में। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन है अल्मोड़ा में। ठीक है, तो ऑप्शन ए सही आंसर है, अल्मोड़ा में जन्म हुआ मोहन उप्रेती जी का 1928 में, 1928 में। ओके, कभी कभी यूके ट्रिपल एस फैक्ट पे इस क्वेश्चन पूछ लेते हैं, जन्म वर्ष पूछ लिया जाता है। ओके, तो बेवड़ू पाको गाना आप सभी को पता है, यहाँ पे मेरे को गुनगुनाने की आवश्यकता नहीं है। फिर काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि आप वीडियोज़ में काफ़ी फालतू बातें करते हैं, ऐसा है वैसा है, लेकिन अपना नेचर है, कुछ गीत ऐसे होते हैं जो दिल को छू जाते हैं, तो उनको गाने में बड़ा आनंद आता है और मैं खुद को रोक नहीं पाता। इसके लिए बोल सकता हूँ मैं सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस एंड ऐसा ही मेरा रहेगा। बेवड़ू पाको तो सबको पता है, इसलिए मैं स्किप करता हूँ। चलिए छोड़िए, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, किस पंवार शासक की मृत्यु अलकनंदा नदी में डूबने से हुई थी? तो देखिए इनमें से बताना है आपने कौन सा ऐसा पंवार शासक था जो अलकनंदा में डूब गया था। ठीक है, एंड देखिए दोस्तों, अगर आपने कुमाऊं का चंद वंश है, गढ़वाल का पंवार वंश है और साथ ही गोरखा शासन, पूरा कंप्लीट हिस्ट्री के टॉपिक नहीं देखे हैं तो आप Unacademy लर्निंग ऐप पर जाइए, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सभी कोर्सेज वहाँ पे फ्री हैं। ठीक है, सभी हिस्ट्री के कोर्स फ्री हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी है, इनमें से कोई नहीं।
पंवार शासक जिसकी मृत्यु अलकनंदा में डूबने से हुई दोस्तों वो था श्याम शाह। कौन था? श्याम शाह, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो श्याम शाह की मृत्यु हुई थी डूबने से, और श्याम शाह को पंवार वंश का एमबीटी भी बोला जाता है, एमबीटी यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक, महत्वपूर्ण पॉइंट है। चंद वंश का मोहम्मद बिन तुगलक किसे कहा जाता है, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किसे भुवन विख्यात की उपाधि दी गई थी? तो भुवन विख्यात के नाम से कौन सा शासक इनमें से प्रसिद्ध था अपने टाइम पे? And the right answer is option C Ichchhadev, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इच्छरदेव को भुवन विख्यात की उपाधि दी गई थी। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस स्थान का राजमा सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो देखिए मेरा फेवरेट है दोस्तों राजमा चावल, और मैं आशा करता हूँ कि बहुत से लोग चैनल पे ऐसे होंगे जिनका फेवरेट होगा ये डिश राजमा चावल। तो राजमा की दाल बहुत ही स्वादिष्ट होती है दोस्तों, और उत्तराखंड में एक प्लेस है जहाँ का राजमा बहुत प्रसिद्ध है, खासकर जो मेट्रोपोलिस सिटीज़ हैं दिल्ली, मुंबई, बहुत सी जगह पे अब जो स्थानीय लोग हैं यहाँ के, उन्होंने अपना स्टार्टअप शुरू किया और ऑनलाइन शॉपिंग के माध्यम से आप मुनस्यारी का राजमा पूरे देश में कहीं पर भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों देखिए स्वरोजगार की हम बात करते हैं तो आप अपने एरिया की कुछ स्पेसिफाइड जो चीज़ें होती हैं जिनकी कुछ पहचान है अपनी, उनको कलेक्ट करके ऑनलाइन माध्यम से बेचने का कार्य शुरू कर सकते हैं। धीरे धीरे जैसे ही कंज्यूमर स्ट्रेंथ बढ़ेगी आपका प्रॉफिट बढ़ते जाएगा। स्टार्ट में आप कोई भी काम करते हैं दोस्तों स्टार्टिंग में, तो आप उसमें कम प्रॉफिट की सोचिए, आप पहले अपने मार्केट को बिल्ड करने की सोचिए हमेशा, ठीक है। तो मुनस्यारी का जो राजमा है बहुत फेमस है। मुनस्यारी एक खूबसूरत हिल स्टेशन है पिथौरागढ़ जनपद में। ओके गाइस, बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। उत्तराखंड के किस जिले में धान का सर्वाधिक उत्पादन होता है? बात उत्पादन की हो रही है यहाँ पे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो उत्पादन सबसे ज़्यादा करता है देहरादून, ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर है। देहरादून सबसे ज़्यादा धान का उत्पादन करता है दोस्तों, और देहरादून में बहुत ही ज़बरदस्त चावल की जो प्रजाति है बासमती, तो बासमती चावल के लिए भी बहुत फेमस है देहरादून, ठीक है। सूर्यधारा जो प्लेस है देहरादून का बहुत फेमस है। यहाँ का बासमती जो बासमती चावल होता है बहुत ही डिलीशियस, उसकी मतलब क्या खुशबू होती है मैं आपको बता नहीं सकता। जिन लोगों ने इसको लिया होगा तो वो लोग जानते हैं, बासमती चावल बहुत ही स्पेशल है देहरादून का, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए कौन सा जिला है सर्वाधिक उत्पादन वाला, देहरादून। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्षेत्रीय मिट्टी अन्वेषण प्रयोगशाला किस जनपद में स्थापित है? तो क्षेत्रीय मिट्टी अन्वेषण प्रयोगशाला राज्य के किस जनपद में है? ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, उधम सिंह नगर, ठीक है, वो यूएस नगर में है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैसा कि मैंने बता दिया यूके ट्रिपल एस सी के पैटर्न पे है पूरा यहाँ पे टेस्ट सीरीज हमारी, जिसमें आपको मॉडरेट भी मिलेंगे, इजी भी और टफ भी क्वेश्चन होंगे। ओके, तो उत्तराखंड में फल संरक्षण केंद्र कहाँ पे स्थित है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, नैनीताल में है, भवाली में, ठीक है। तो भवाली को देखिए पर्वतीय फलों का बाजार कहा जाता है और भवाली में आपको जितने भी फल होते हैं देखने को मिलेंगे, ठीक है। आ, कुछ जो हमारे उष्ण कटिबंधीय वाले जो फल होते हैं उनको छोड़कर जितने भी अन्य फल होते हैं, जैसे सेब की मैं बात करूँ, खुमानी, आड़ू, ठीक है, इसके साथ साथ हमारा नाशपाती, बहुत से वरियस जो हमारे खट्टे फल होते हैं सिट्रिक वंशज, तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे भवाली में।
तो नैनीताल में है। ओके, चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अजयपाल की अधीनता स्वीकार न करने वाला एकमात्र गढ़ कौन सा था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पंवार वंश का इतिहास अगर आपने देखा तो आप, आप पढ़ा है या देखा है तो आप अच्छे से इसको आंसर कर पाएंगे दोस्तों। इसका राइट आंसर है ऑप्शन है उप्पूगढ़। तो उप्पूगढ़ का एक वीर था दोस्तों, जिसके बारे में मैं जल्दी एक वीडियो लेकर आऊँगा, कफ्फू चौहान। ठीक है, तो कफ्फू चौहान के बारे में मैंने संक्षिप्त में बताया तो है Unacademy पर। तो कफ्फू चौहान एक महान वीर था जिसने अजयपाल की अधीनता को स्वीकार नहीं किया था। आपको पता है ना अजयपाल कौन था? अजयपाल वही राजा था पंवार वंश का जिसने गढ़वाल के बावन गढ़ों का एकीकरण किया था। ठीक है, इसलिए इसको बहुत से नामों से सुशोभित किया जाता है, आदि पुरुष, गढ़वाल का अशोक, बहुत से नाम है इसके। तो उप्पूगढ़ पे जब इसने प्रस्ताव भेजा तो उप्पूगढ़ का शासक था कफ्फू चौहान, उसने इसकी अधीनता स्वीकार करने से साफ मना कर दिया। भयंकर युद्ध हुआ दोनों के बीच में और अंततः क्या हुआ, कफ्फू चौहान वीरगति को प्राप्त हुआ, लेकिन राजा इसको अपने हाथों से नहीं मार पाया। राजा ने अपने प्रॉमिस किया होता है कि मैं जब तक इसका सिर काट कर नहीं लाऊंगा तब तक मतलब चैन से नहीं बैठूंगा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता और फाइनली राजा को ये एक्सेप्ट करना पड़ता है अजयपाल को। वो खुद अपने शब्दों में बोलता है कि कफ्फू चौहान तुम जैसा वीर मैंने कहीं नहीं देखा, मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ। और बोला जाता है कि उसके बाद कफ्फू चौहान को उसने मुखाग्नि भी दी थी अजयपाल ने, ठीक है, शहीद होने के बाद, वीरगति मिलने के बाद। तो उप्पूगढ़ आपको याद रखना है एकमात्र गढ़ था बावन में से जिसने अधीनता स्वीकार नहीं की। बाकी जितने गढ़ थे उन्होंने अजयपाल की शक्ति और पराक्रम को देखकर पहले ही घुटने टेक दिए। अगला क्वेश्चन है, देखिए आशा नेगी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो आशा नेगी बताना आपने दिए गए विकल्पों में से किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन हमेशा निकल कर आता है यूके ट्रिपल एस सी के एग्जाम में, आपने देखा होगा अमूमन। तो देखिए दोस्तों आशा नेगी का संबंध है अभिनय से, ठीक है, एक्ट्रेस हैं ये, आपने देखा होगा बहुत से वरीय जो सीरियल्स आते हैं वहाँ पे देखा होगा। अभी रिसेंटली इनका एक मैं वेब सीरीज देख रहा था प्रोमो, जो कि काफ़ी चर्चित है, बारिश, जिसमें शरमन जोशी के साथ हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आशा नेगी जी, अगर आपने नहीं देखा इनको नेगी जी को तो आप देख सकते हैं, गूगल कीजिएगा। और साथ ही देखिए बहुत से ऐसे और अन्य व्यक्ति हैं जिनका अभिनय क्षेत्र से है संबंध राज्य के, जैसे हो गए हमारे जुबिन नौटियाल हो गए, सिंगर हैं, आपने सुना होगा देहरादून के। इसके साथ साथ हमारे देखिए रूप दुर्गापाल हैं हल्द्वानी से, साथ ही हमारे उर्वशी रौतेला जी हैं, दीपक डोबरियाल जी हैं, प्रसून जोशी जी हो गए, हेमंत पांडे जी हो गए, बहुत से एक्टर हमारे पहाड़ ने दिए हैं बॉलीवुड को, ठीक है। तो याद रखना आपने, क्वेश्चन बनता है इनसे। नेक्स्ट देखिए, उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र में एक विशेष प्रकार की कीड़ा जड़ी पाई जाती है, इनमें से कौन सी प्रजाति उत्तराखंड में पाई जाती है? तो कीड़ा जड़ी जो कि पूछा गया था लास्ट टाइम एग्जाम में, आपको याद होगा, यारसा गम्बू, ठीक है, ये एक औषधि होती है दोस्तों और ये उच्च हिमालयी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो यहाँ पे इसका जो बॉटनिकल नेम है वो बताना है आपने, ठीक है। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी, कार्डिसेप्स साइनेसिस, ठीक है, कार्डिसेप्स साइनेसिस कहा जाता है यारसा गम्बू या कीड़ा जड़ी को। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। राज्य में मत्स्य पालन विकास अभिकरण ने अपनी पहली परियोजना कहाँ पर प्रारंभ की है? तो पहली परियोजना शुरू हुई है मत्स्य पालन विकास अभिकरण की। राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए, नौकुचिया ताल। ओके, और यहीं पे अगर एक क्वेश्चन ये बनता कि शीत जल मत्स्य अनुसंधान केंद्र राज्य में कहाँ पर स्थित है, ठीक है, या रिसर्च सेंटर कहाँ पे है, तो शीत जल जो मत्स्यकी केंद्र है हमारा दोस्तों हमारा, ये भीमताल में स्थित है, याद रखिएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। सातवीं सदी में राजा इंद्रचंद कहाँ से रेशम के कीड़े पहली बार उत्तराखंड में लाए थे? तो उत्तराखंड में पहली बार कहाँ से लाए थे रेशम के कीड़े? चंद वंश के इतिहास में मैंने आपको बताया दोस्तों, ठीक है। जो इंद्रचंद थे उनकी रानी कहाँ की थी? नेपाल की थी। नेपाल नरेश की रिले-, रिलेशन में आती थी वो, ठीक है, उनकी पुत्री थी। और रानी और नेपाल वालों ने जो कीड़े मंगाए थे कहाँ से मंगाए थे? चीन से मंगाए थे। तो स्पेशली चंदवंश के लिए भी एक खेप आई चीन से नेपाल में, फिर उसको यहाँ लाया गया। तो यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा वो चीन हो जाएगा, ठीक है, नेपाल ना करें आप एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो, क्योंकि चीन में ही रेशम की खेती का विकास हुआ था। रेशम की खेती का या रेशम का आविष्कार बोल सकते हैं सबसे पहले चाइना ने ही किया। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा चाइना। अब आपको याद रखना है किस चंद शासक ने रेशम का कारखाना लगाया था काली कुमाऊं या चंपावत क्षेत्र में, तो वो इंद्रचंद था। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अल्मोड़ा में उन्नीस सौ बावन में द यूनाइटेड आर्टिस्ट अल्मोड़ा नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो द यूनाइटेड आर्टिस्ट अल्मोड़ा नामक संस्था, बाद में इसका नाम हो गया था लोक कलाकार संघ। इसको स्थापित करने वाले व्यक्ति थे दोस्तों मोहन उप्रेती जी, ठीक है, बेड़ू पाको बॉय जो अभी हमने बात की पहले क्वेश्चन में, तो मोहन उप्रेती जी ने ही इसकी स्थापना की थी दोस्तों। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। फादर ऑफ जौनसार भाबर के नाम से कौन विख्यात है? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। तो फादर ऑफ जौनसार भाबर नाम से विख्यात हैं, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी भाव सिंह चौहान जी, ठीक है। तो जौनसार से संबंधित जितने भी व्यक्ति हैं दोस्तों उनको आप अच्छे से याद कर ले, बहुत बार क्वेश्चन उनसे बनते हैं, ठीक है, तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है अगर अच्छे से अगर आपने जानकारी ना लिया कि जैसे क्वेश्चन ये बनता है कि जौनसार में राजनीतिक जागरूकता का जनक किसे कहा जाता है, तो राजनीतिक जागरूकता का जनक माना जाता है गुलाब सिंह को, ठीक है। ऐसे ही जौनसार संगीत के जनक कौन है, तो वो नंदलाल भारती जी हैं। केसरी चंद जी की भी कई बार यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं कि केसरी चंद देखिए ये आज़ाद हिंद फौज में भर्ती हुए थे, ठीक है, और इनके, इनके याद में मेला भी लगता है वहाँ पे, ठीक है। और गुलाब सिंह की मैं बात कर चुका हूँ यहाँ पे, गुलाब सिंह भी एक नाम जाना माना नाम है जौनसार बावर का, इन्हें जौनसार में राजनीतिक जागरूकता का जनक माना जाता है। और इसके साथ साथ जो यहाँ पे एक नाम और रह गया शिवराम जी, ठीक है, तो पंडित शिवराम की भी मैं बात करूँ तो ये जौनसार के प्रथम कवि माने गए हैं, ठीक है। इनकी एक रचना है वीर केसरी, ध्यान रखेंगे पंडित शिवराम की एक रचना है वीर केसरी, ठीक है, तो सभी ये जौनसार से संबंधित व्यक्ति हैं। और लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन बना है फादर ऑफ जौनसार बावर, तो इसके नाम से फेमस व्यक्ति कौन है? ऑप्शन बी सही है, भाव सिंह चौहान। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे। गढ़वाल का हातिम ताई किसे कहा जाता है? देखिए जब मैंने ये सीरीज करवाई थी अपने चैनल पे कि उत्तराखंड में वो व्यक्तियों के उपनाम क्या हैं, बहुत से लोगों ने अट्टाहास किया था, आज से तीन या चार महीने पहले की बात है। लोगों ने बोला ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, तुम तो ऐसे क्वेश्चन भी बताते हो जो नहीं आते, और डायरेक्टली यही क्वेश्चन बन के आया था फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम में। उसमें पूछा गया था गढ़वाल का हातिम ताई किसे कहा जाता है, उत्तराखंड में लाल कुर्ती बाजार कहाँ पर है। मे बी ये क्वेश्चन रिपीट ना हो अगले एग्जाम में, गारंटी है पूरी, लेकिन आपको पता तो होना चाहिए ना, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी सिलेबस को तो फॉलो करता है, लेकिन एक पे, जो पैटर्न होता है ना क्वेश्चनों का वो नहीं फॉलो करता, वो वो कहीं से भी कुछ भी पूछ लेता है उठपटांग। ठीक है, तो गढ़वाल का हातिम ताई बोला जाता है दोस्तों कुंवर सिंह नेगी जी को। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी सही आंसर है, कुंवर सिंह नेगी जी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कुमाऊं की राजनीति का कौटिल्य किसे कहा जाता है? तो कुमाऊं की राजनीति का कौटिल्य बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ये बोला जाता है किसको? हर्षदेव जोशी को, कुमाऊं का चाणक्य हर्षदेव जोशी। ठीक है, पूरी कहानी बताई मैंने चंदवंश में, देख सकते हैं आप। नेक्स्ट देखिए, जयश्री राजवंशी गोलू देव नामक कुमाऊनी फिल्म के निर्देशक कौन थे? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो जयश्री राजवंशी गोलू देव नामक जो कुमाऊनी मूवी बनाई थी दोस्तों, इसको डायरेक्ट किया था किसने? जीवन सिंह बिष्ट जी ने। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, जीवन सिंह बिष्ट जी। ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और देखिए जीवन सिंह बिष्ट जी की मैं बात करता हूँ दोस्तों, तो इन्होंने पहली कुमाऊनी फिल्म बनाई थी। पहली कुमाऊनी फिल्म का नाम क्या था? मेघा आ। तो मेघा आ जो मूवी बनाई थी इसके डायरेक्टर भी जीवन सिंह बिष्ट जी ही थे। ठीक है, ध्यान रखेंगे। गढ़वाल की मैं बात करूँ तो गढ़वाल की पहली मूवी कौन सी थी दोस्तों? गढ़वाल की पहली मूवी थी जगवाल। ठीक है, डायरेक्टर कौन थे चलिए बताइए कमेंट बॉक्स में। गढ़वाल क्षेत्र की दूसरी मूवी कौन सी थी? घर जमे थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, आप पूछ लिया जाता है। तो राजवंशी गोलूदेव, जीवन सिंह बिष्ट, मेघा के डायरेक्टर। नेक्स्ट देखिए, इनमें से किस व्यक्ति ने नायब तहसीलदार के पद पर भी कार्य किया था? तो बताना है आपने दिए गए विकल्पों में से कौन सा ऐसा व्यक्ति रहा अपने जीवन में जिसने एंटी नायब तहसीलदार के पद पे भी कार्य किया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा दोस्तों। ठीक है, तो अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी ने नायब तहसीलदार के पद पे भी कार्य किया। इनके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप देख सकते हैं उत्तराखंड की महान विभूतियां सीरीज हमारी, वहां पे मैंने दिया है इनके बारे में, चैनल पे ही प्लेलिस्ट बनी है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भाषा गढ़वाल और कुमाऊं का मिला जुला रूप है? तो कौन सी भाषा है इनमें से दिए गए विकल्पों में से जो गढ़वाल और कुमाऊं का मिला जुला रूप है? अच्छा क्वेश्चन है, बोलियो से क्वेश्चन बन जाता है ऐसे ही। And the right answer is option D, Majh Kumaiya. ठीक है, तो मझ कुमैया, मझ गई है मतलब भाषा। ठीक है, दोनों का मिला जुला रूप है मझ कुमैया, मिक्सअप। तो ऑप्शन डी। थोड़ा यहाँ पे कॉमन सेंस लगाने की भी जरूरत है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, ठीक है। तो उत्तराखंड में छाना बिलौरी नामक स्थान कहाँ पर स्थित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और ये भी देखिए, आपने अमूमन उत्तराखंड के कुछ सॉन्ग्स हैं वहाँ पे सुना होगा छाना बिलौरी। अगर नहीं सुना है तो मैं आपके लिए दो लाइन गुनगुना सकता हूँ, लेकिन प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ये कमेंट ना करें कि आप हमारा टाइम वेस्ट करते हैं। ओके, तो आपने एक गाना सुना होगा दोस्तों छाना बिलौरी से रिलेटेड, ठीक है। गौरव पांडे ने भी उसको गाया, कुमाऊनी एक सिंगर है, और उससे पूर्व भी बहुत से लोग गायकों ने इस गाने को गाया, ठीक है। तो गाना इस प्रकार है, पांडवाज ने भी इसको गाया है, पांडवाज ने इसको रिकम्पोज किया, आपने देखा होगा, पांडवाज जो कि एक ग्रुप है गढ़वाल का। ओके, तो गाना है जंदिया बोजू छाना बिलौरी लागला बिलौरी का घामा, जंदिया बोजू छाना बिलौरी लागला बिलौरी का घामा। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो लड़की है दोस्तों वो अपने पिताजी से बोलती है, पापा प्लीज़ मेरी शादी छाना बिलौरी प्लेस में मत करना, क्योंकि वो ठंडे एरिया की है और छाना बिलौरी जो है वो नदी के किनारे बसा हुआ एक क्षेत्र है जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है गर्मियों में, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा जो नदी के किनारे होते हैं दोस्तों उत्तराखंड में, या नदी की घाटियों में बसे हुए जो हमारे अमूमन कस्बे होते हैं वो अन्य हेल्थी एरिया के मुकाबले क्या होता है, गर्म होते हैं। इसलिए लड़की ऐसा बोलती है इस छाना बिलौरी में मेरी शादी मत करवाओ। तो छाना बिलौरी जो ये प्लेस है दोस्तों ये कौसानी में स्थित है निकट, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। यहाँ पे जो ऑप्शन है उसके हिसाब से इसका राइट आंसर होगा कौसानी, ठीक है। कौसानी जिसको दार्जिलिंग भी कहा जाता है, कुमाऊं का दार्जिलिंग, ठीक है। और गांधी जी ने इसको स्विट्जरलैंड भी कहा था। बहुत फेमस और बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन है, बागेश्वर जनपद में आता है कौसानी। ओके, तो दोस्तों ये था आज Uk Gktest part 67। आपने कितना स्कोर किया प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कोई राय हो, कोई आपका सजेशन हो, साथ ही आपके कोई डाउट क्वेरी हो तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए, अपने भविष्य को सुनियोजित तरीके से आगे ले जाने के लिए आप Devbhoomi Career Point के साथ जुड़े हैं, उसके लिए आपका दिल से आभार है। और साथ ही जितने भी हमारे सीरीज़ थे, टेस्ट सीरीज़ से लेकर जितने भी टॉपिक थे उनको कंटिन्यू मैं आप करूंगा, क्योंकि लिंक भी अब आपका ओपन हो चुका है और अच्छी प्रिपरेशन हम सब मिलकर करेंगे। Okay guys, so thank you for watching. अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।